देखिए, एक केस बचा हुआ था आपका सीरीज़ एलसीआर सर्किट का, नहीं तो उसमें क्या केस था? केस सेकेंड में जो था आपका वेक्टर फेजर डायग्राम सॉल्यूशन में, vector phasor diagram solution, diagram solution, तो वेक्टर फेजर डायग्राम सॉल्यूशन क्या होता है उसको समझ लीजिएगा अच्छी तरह से। तो केस सेकेंड की जो बात मैं कर रहा हूं उसमें क्या मानना था कि आपका एक्स एल ग्रेटर होगा एक्स सी से, या फिर V C, sorry V L greater होगा वी सी से। इसका वेक्टर फेजर डायग्राम अगर आप बनाते हैं तो आप कैसा बनाएंगे? इस तरह से बनाएंगे, क्योंकि इधर होगा आपका वी सी और इस डायरेक्शन में होगा वी एल, इधर होगा आपका वी आर. और जब दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे, क्योंकि ये वेक्टर ज्यादा है, ये वेक्टर की लंबाई ज्यादा है, तो सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यह जो लंबाई बचेगा आपका वो होगा V L minus V C होगा, और तब एक रिजल्टेंट बचेगा ये, और यही होगा एम एफ नेट, और ये होता है फाई इनिशियल फेज। और तब तो यहाँ से पाइथागोरस थ्योरम से लिख सकते हैं कि जेड, सॉरी वोल्टेज का जो स्क्वायर होगा नेट पाइथागोरस थ्योरम से, वो होगा वी आर का square plus V L minus V C का होल स्क्वायर। अब गौर कीजिए कि क्या हो सकता है possibility. V equal to I R होता है, V इक्वल टू क्या होता है? I R होता है। तो आई और यहाँ पर Z लिखा जाता है नेट वैल्यू रेजिस्टेंस का। ये Z क्या है? Series combination of LCR circuit का रेजिस्टेंस है, सिंपल भाषा में। आई स्क्वायर आर स्क्वायर लिखिएगा, V बराबर आई आर होता है। और यहाँ पर होता है आपका आई स्क्वायर और X L minus X C का होल स्क्वायर होगा। तो Z इक्वल टू जो होगा आपका हो जाएगा अंडर रूट आर स्क्वायर और X L minus X C का होल स्क्वायर। अब समझ सकते हैं कि यहाँ पर क्या होगा। यह जो है impedance of series LCR circuit हुआ, जो कि पिछले क्लास में फॉर्मूला आया था, यही सेम सेम फॉर्मूला आया था। और तब देखिए एक्सएल माइनस एक्ससी है, यानी दोनों का मैग्नीट्यूड सेम होगा यहाँ पर। इस बात को समझ लीजिए अच्छी तरह से, दोनों का मैग्नीट्यूड क्या होगा आपका सेम होगा।
इस बात को समझ सकते हैं अच्छी तरह से, मैं क्या करूँ। तो देखिए ध्यान से, यहाँ एक्सएल माइनस एक्ससी, तो जब भी क्वेश्चन में कोई टर्म आएगा तो आपको फार्मूला वैसा कुछ सोच के याद नहीं रखना है कि एक्सएल होगा कि एक्ससी होगा पहले, क्योंकि ये स्क्वायर टर्म है, न्यूमेरिकली वैल्यू में ये ऑलवेज पॉजिटिव हो जाएगा। इसलिए टू माइनस थ्री भी लिखिएगा तो वन होगा, माइनस वन का होल स्क्वायर वन होगा, थ्री माइनस टू भी लिख के होल स्क्वायर कीजिएगा तो बात वही है। इसलिए ये टेंशन नहीं लेना है कि एक्सी पहले होगा कि एक्सएल होगा, ठीक है, ये कंडीशन है, बस इतना सिर्फ ध्यान दीजिए। अब इसी का हमको क्या करना है, इसी का जब आप वेक्टर फेजर डायग्राम इंपिडेंस का बनाइएगा, इंपिडेंस का वेक्टर फेजर डायग्राम, तब क्या होगा, इंपिडेंस का बनाइएगा तो ये इधर होता है एक्स सी, इधर होता है एक्स एल, ये होता है रेजिस्टेंस are, और जब दोनों को सब्ट्रैक्ट करके कुछ वैल्यू बचेगा तो ये होगा X L minus X C का एक्स सी हो गया, ये डिस्टेंस मतलब, और इसको कहते हैं जेड यानी resultant, Z impedance, net resistance इसको कहा जाता है एक्चुअली, क्योंकि <clears throat> बोले थे हर एक टर्म को याद करके रखना है सिंपली। यहाँ टर्म याद होना चाहिए कि एक्सएल क्या है, रेजिस्टेंस ऑफ इंडक्टर, जिसको हम इंडक्टिव रिएक्टेंस कहते हैं। एक्सी क्या है, रेजिस्टेंस ऑफ कैपेसिटर, यानी कि आपका कैपेसिटिव रिएक्टेंस होता है। जेड इंपिडेंस होता है, इंपिडेंस का मतलब भी क्या होता है, रेजिस्टेंस होता है, नाम केवल याद रखना है। और यहाँ से भी लिखिएगा तो जेड इक्वल टू आपका क्या बचेगा, under root R square XL और माइनस एक्सी का whole square, XL minus XC का होल स्क्वायर बचेगा। इस बात को समझ लीजिए अच्छी तरह से, कोई ज्यादा कंडीशन नहीं है। हाँ, लेकिन यहाँ से कॉस फाई जब निकालिएगा, कॉस फाई तो बेस बाई हाइपोटेनस यानी आर बाई जेड होगा हर एक कंडीशन में। देख लीजिए क्या होगा, आर बाई जेड होगा हर एक कंडीशन में। तो अब जरा टेन फाई भी निकाल लीजिए यहाँ पर, तो टेन फाई जो होगा आपका एक्स एल माइनस एक्स सी होगा, इसका मॉड लगाइएगा, अब बाई क्या होगा, बेस। मॉड इसलिए क्योंकि यहाँ पर हमारा फाई 90 डिग्री से ज्यादा कभी नहीं हो सकता है, और अगर निगेटिव हो गया तो टेन का वैल्यू निगेटिव जहाँ होता है किसमें, सेकेंड या फोर्थ क्वाड्रेंट में चला जाएगा। इसीलिए यहाँ पर फाई जो है आपका मॉड के साथ। देखिए ये सब याद करना नहीं है, रटना नहीं है, बैठ कर रटेंगे नहीं याद रहेगा। डायग्राम को समझना एक्चुअली कि एक्सी है एक्सएल है।
ज़्यादा है तो डायग्राम याद रहेगा। जेड का वैल्यू भी यहीं से याद रह जाएगा पाइथागोरस थ्योरम से, और कॉस फाई का भी वैल्यू यहीं से याद रह जाएगा, टेन फाई का वैल्यू यहीं से याद रह जाएगा, साइन फाई का वैल्यू यहीं से याद रह जाएगा। मतलब किसी भी रेशियो हम दो को निकालें तो ऐसा नहीं कि एग्जाम में दो ही को पूछेगा, हम दो इसलिए निकालें कि इस दो का सबसे ज्यादा यूज होता है। अब कॉस फाई को हम लोग अभी जस्ट अभी डिराइव करेंगे तुरंत अभी, इसको पावर फैक्टर कहते हैं, इसीलिए इसको लिख दिए फार्मूला क्योंकि इसका यूज होगा। देख लीजिए ये सभी टर्म पिछले क्लास में पढ़ा चुके थे, है ना, उसी का दूसरा केस था जो कि एकदम सिमिलर वही है, तो फार्मूला सब कुछ सेम है, है ना, और पहले से लर्न करके आए हैं तो इसमें कोई कष्ट नहीं रहा होगा। देखिए इसके बाद है आपका power consume in series LCR circuit. तो पिछले क्लास में हम व्यू बता दिए थे कि आखिर किस तरह से स्टडी करना है। इसका स्क्रीनशॉट लीजिए एक बार, हो गया स्क्रीनशॉट, देख लीजिए, बात समझ लीजिए अच्छी तरह से। देखिए गौर से अगर समझते हैं बात को अच्छी तरह से तो क्या होगा। चलिए देखिए इसमें जो है आपको नेक्स्ट है power consume in series LCR circuit. Power consume in series LCR circuit, LCR circuit. देखिए एलसीआर सर्किट कहाँ पाया जाता है पहले ये समझ लीजिए, अब पावर कंज्यूम कहाँ होगा। तो एलसीआर सर्किट का मतलब यही हुआ, पिछले क्लास में इस पर बहुत डिस्कशन हुआ है, अभी भी कर देते हैं। एक रजिस्टर होना चाहिए, एक कैपेसिटर होना चाहिए, एक इंडक्टर होना चाहिए, और यही सीरीज एलसीआर सर्किट है। इस बात को आप समझ लीजिए अच्छी तरह से।
ये रजिस्टर्स आर है, कैपेसिटर सी है, इंडक्टर एल है, और ये हो गया इस तरह से। आप समझ सकते हैं बात को। यहाँ पर जब हम पिछले क्लास में डिस्कशन कर रहे थे तो ई बराबर था E naught sine omega T, EMF of the source, और करंट जो मान के चले थे वह I naught sine omega T था और प्लस फाई मान के चले थे। यही फ़ेज़ डिफरेंस का formula cos phi tan phi आया था अभी। ये इक्वेशन सेकेंड था करंट जो इसमें। अब आपके इन्वायरमेंट में, आपके घर के आसपास आप लोग कोई एग्जांपल बताइए जहाँ सीरीज एलसीआर सर्किट का आप यूज़ करते हैं, बताइए जल्दी से। प्रियांशी बोलिए, कोई है आपके घर में ऐसा इंस्ट्रूमेंट जिसमें तीनों लगा हुआ हो? आप तीनों सीरीज़ में ही, सीरीज़ वाला ही यूज़ होता है सभी जगह, पैरेलल का नहीं। तो सीरीज़ एलसीआर सर्किट कहाँ पर देखे हैं, कोई एग्जांपल बताइए जिसमें कैपेसिटर भी हो, इंडक्टर भी हो और रजिस्टर भी हो। समझने का प्रयास कीजिए, है ना। किन्हीं को नहीं पता है तो आपका फैन जो है, पंखा जो ऊपर चलता है ना, वो सीरीज एलसीआर सर्किट है। देखिएगा, जो पंखा है आपके पास ऊपर लगा हुआ है, जो मोटर यूज़ होते हैं जहां पर एसी से जो भी मोटर यूज़ होता है, जो पंखा आप घुमाते हैं तो उसके अंदर देखिए क्या रहता है, और आपका फैन इसी तरह से चलता है, है ना। तो कहने का मतलब ये पंखी है, इसके अंदर कॉइलिंग होता है। आप कॉइल, कॉइल को ही तो इंडक्टर कहते हैं। पहला बात देखिए, अब पंखा के ऊपर एगो सिलेंड्रिकल जैसा ऑब्जेक्ट लटकाया हुआ रहता है, उसमें भी तार जा करके निकल के आता है। इसमें ये कैपेसिटर होता है। और कहीं सर रजिस्टर कहाँ है? तो जो कॉइलिंग कर रहे हैं वो कॉइल क्या है, कॉपर वायर का है। और कॉपर वायर के लिए रेजिस्टेंस का फॉर्मूला आप पढ़े थे रोला का भी, यानी कॉपर वायर के अंदर ही रेजिस्टेंस छुप गया है, इसलिए रजिस्टर अलग से लगाने की जरूरत नहीं है। आया समझ में? तो जितने तरह का एसी मोटर है सभी में सीरीज एलसीआर सर्किट लगा हुआ होता है। देख लीजिए ध्यान से, क्या होता है, सीरीज एलसीआर सर्किट लगा होता है। यानी कि ये कहा, अब इसी में पावर कंज्यूम कहाँ कहाँ होता है ये देखना है। पावर सबसे ज्यादा कंज्यूम किसमें होगा, इंडक्टर के रूप में होगा या कैपेसिटर के रूप में होगा या फिर आपका रेजिस्टेंस के रूप में होगा। इस बात को समझने की कोशिश करते हैं।
तो देख लीजिए, बात समझ लीजिए अच्छी तरह से, है ना। तो देखिए, हम लोग अभी यहाँ तक हर बार पावर कंज्यूम की बात कर रहे थे और सभी जगह एवरेज पावर ही होता है। पावर कंज्यूम इन एलसीआर सर्किट मतलब एवरेज पावर। तो एवरेज पावर कंज्यूम जो होगा उसका डेफिनेशन क्या होना चाहिए? तो पावर का फॉर्मूला बोलिए, पावर कंज्यूमिंग मतलब कि कहाँ करंट में पावर का फॉर्मूला बोलिए, आप लोग पढ़ चुके हैं पहले, कहाँ थर्ड चैप्टर करंट में पावर का फॉर्मूला क्या क्या होता है, कोई तो बोलिए क्या होता है पावर का फॉर्मूला? वोल्टेज गुने करंट। आप चार पांच फॉर्मूला पढ़े थे, वोल्टेज गुने करंट यानी power equal to V I, I square R और वी स्क्वायर बाई are. देख लीजिए, बात समझ लीजिए, है ना। क्या पढ़े थे? पावर इक्वल टू, उस बात को समझ लीजिए, V square by R, I square R, ये सब बात पढ़े थे। तो बात को समझने की जब कोशिश कीजिए तो यहाँ पर देखिए एवरेज है, और जब जब एवरेज का डेफिनेशन आया है एसी में, alternating current में एवरेज का डेफिनेशन, तो एवरेज में जोड़ा कैसे जाता है ये तो आपको पता है इंटीग्रेट करके। तो एवरेज पावर का जब डेफिनेशन करेंगे तो वोल्टेज ये इनटू करंट पावर हो गया, लेकिन एवरेज पावर निकालने के लिए डीटी से मल्टीप्लाई करके इंटीग्रेट करेंगे और फिर डीटी को इंटीग्रेट करके डिवाइड करेंगे। ये हुआ एवरेज पावर का डेफिनेशन इन alternating current. अब देखिए यहाँ पर एक फंक्शन के लिए निकालना है, मतलब एक साइकिल के लिए निकालना है। एक साइकिल में कितना पावर कंज्यूम होगा, तो जीरो से टी और जीरो से टी। अब आपको पता है कि dt का इंटीग्रेशन टी होगा, और जब इस दोनों को पुट करेंगे तो एवरेज पावर की जब बात करेंगे तो क्या होगा, ये दोनों कांस्टेंट है, ई नॉट आई नॉट और टी आ जाएगा बाहर, dt का इंटीग्रेशन है। इंटीग्रेशन के अंदर अब बच जाएगा साइन और ये वाला दोनों, sine omega t plus phi, और बच जाएगा इनटू में साइन ओमेगा टी, और फिर इनटू में dt बच जाएगा। और इंटीग्रेशन का जो लिमिट है कहाँ से कहाँ होगा, जीरो से टी होगा।
देख लीजिए, यहाँ तक समझने में अगर कोई कष्ट है तो बोलिए। आप लोग बात समझिए अच्छी तरह से, अगर कोई कष्ट है यहाँ तक तो हमको बतलाइए। और कष्ट नहीं है तो इंटीग्रेट करिए इसको खुद, क्योंकि इंटीग्रेशन आप लोग पढ़ चुके होंगे, है ना? और मेरे व्हाट्सएप नंबर पर जल्दी से भेजिए इंटीग्रेट करके, है ना? फास्ट में एकदम, जितना जल्दी हो, है ना? देखते हैं कौन पहले भेजते हैं। इंटीग्रेट करने तो आता ही होगा ना हर हाल में। देख लीजिए, इसको इंटीग्रेट करना है। चलिए सोनोली, आपका भी सही है और आप दोनों का भी सही है, सभी का सही है। तो देखिए, हम पहले ही बोल दिए थे मैथमेटिकल चैप्टर है है ना? थोड़ा मैथमेटिक्स आना चाहिए, है ना? तो यहाँ पर हो जाएगा आपका एवरेज पावर जब मैं लिखूँगा फिर से आगे तो ई not I not लिखता हूँ। आप बाई यहाँ टू टी कर देते हैं, क्योंकि यहाँ पर ऊपर नीचे टू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो two sine omega t plus phi हो जाएगा ये, और साइन ओमेगा टी हो जाएगा। आई इंटू डी टी हो जाएगा ज़ीरो से टी, है ना? और एक फार्मूला पढ़े हैं two sine A into sine B. ये फार्मूला का क्या होता है? आप खुद सोचिए। नहीं, यही फार्मूला यूज़ होगा क्योंकि u into we के फार्मूला पर टूटना यहाँ मुश्किल है। तो क्या होता है? Cos A minus B minus cos A plus B होता है। देख लिए ध्यान से, इसको मैं यहाँ घेर देता हूँ, इसी फार्मूला का यूज़ वहाँ पर करना है, यहाँ पर। तो अब जब यहाँ पर हम इसका यूज़ करेंगे तो क्या हो जाएगा, आप खुद सोच लीजिए। यहाँ पर जब एवरेज पावर में हम लोग चलेंगे फिर से यहाँ से तो एवरेज पावर जब लिखेंगे तो E naught I naught by two T तो होगा ही, ब्रैकेट शुरुआत करेंगे, है ना। और देखिए इन, अच्छा ब्रैकेट नहीं, अभी पहला बार में आप लिखिए इंटीग्रेशन, क्या लिखिएगा, देखिए कॉस ए माइनस बी, यानी कि ए ये हुआ और बी ए हुआ, मतलब कि आप इसको ए मान रहे हैं, इसको बी मान रहे हैं। तो ए माइनस बी जब लिखिएगा तब क्या होगा, खुद सोचिए। अब ए माइनस बी लिखिएगा तो आपका हो जाएगा कॉस फाई, कॉस फाई हो जाएगा। और फिर क्या होगा, minus cos A plus B लिखिएगा तो दोनों जुड़ जाएगा, हो जाएगा minus cos two omega t plus phi.
ऐसा होगा। इंटू डी टी है तो, तो ब्रैकेट में जाएगा अब, तब डी टी होगा, क्योंकि यहाँ पर माइनस आ गया है साइन बीच में, यहाँ पर इंटू था इसलिए एक साथ रह गया था वो इंटू में। तो प्लस माइनस से सेपरेटेड टर्म को बारी बारी से हम लोग इंटीग्रेट करते हैं, इसीलिए E naught I naught by two T होगा और ब्रैकेट शुरुआत इसका इंटीग्रेशन होगा cos phi into D T minus cos two omega T plus phi into D T, bracket बंद, जीरो से टी यहाँ भी होगा, जीरो से टी यहाँ भी होगा। तो एवरेज पावर लिखेंगे E naught I naught by two T, bracket शुरुआत, कॉस फाई कांस्टेंट है ये बाहर आ जाएगा और इंटू डी टी का इंटीग्रेशन कैपिटल टी होगा। और आपको पिछले के पिछले क्लास में भी समझा चुके हैं, कॉस या साइन का इंटीग्रेशन एक फंक्शन के लिए हो तो हर हाल में वो जीरो होता है। क्या होता है? जीरो होता है। यानी जीरो से टू पाई कीजिए या जीरो से टी कीजिए, हर हाल में क्या हो जाएगा, वो जीरो ही हो जाएगा। इस बात को समझ लीजिए अच्छी तरह से। जब जीरो हो जाएगा तो यहाँ से टी और टी अब कैंसिल हो जाएगा, तो एवरेज पावर बच गया E naught I naught by two और कॉस फाई। ये पावर फैक्टर है, ये क्या है आपका पावर फैक्टर है, इस बात को याद कर लीजिए। अब ये भी फॉर्मूला याद करना है और ये भी फॉर्मूला याद करना है। देखिए इसको रूट टू गुने रूट टू लिख सकते हैं, यानी E naught by root two लिख सकते हैं, I naught by root two लिख सकते हैं और कॉस फाई लिख सकते हैं। तब तो आप एवरेज पावर का फॉर्मूला ये भी याद कर सकते हैं, E R M S, I R M S और कॉस फाई। और कॉस फाई का नाम ही पावर फैक्टर है। कॉस फाई का नाम ही क्या है इसका? पावर फैक्टर है। अब पावर फैक्टर का फॉर्मूला याद करके रखना है हर हाल में, है ना। कॉस फाई को हम लोग क्या कहते हैं? पावर फैक्टर कहते हैं। यानी कि कॉस फाई का नाम यहाँ पड़ गया पावर फैक्टर। कॉस फाई को हम लोग पावर फैक्टर कहते हैं, पावर फैक्टर। और पावर फैक्टर कॉस फाई का फॉर्मूला आपको दिमाग में हमेशा सेट करके रखना है। क्यों? क्योंकि आप खुद सोचिए यहाँ पर क्या होगा आखिर, देख लीजिए, बात समझ लीजिए अच्छी तरह से। कॉस फाई मतलब पावर फैक्टर है ना, तो पावर फैक्टर का फॉर्मूला आर बाई जेड। अब एग्जाम में तो सब याद रहना चाहिए तभी काम बनेगा, और सारा फॉर्मूला याद होना चाहिए यहाँ से, ये भी बात समझ लीजिए। अब देखिए यहाँ केस भी देखना है, तो पहले इसको आप स्क्रीनशॉट लीजिए, उसके बाद केस इसका देखते हैं कि आखिर क्या क्या इसमें पॉसिबिलिटी है जो जल्दी से फास्ट में देखिए। केसेस में क्या देखना है, फार्मूला तो याद ही हो गया होगा, है ना। तो यहाँ से मैं इसको मिटा देता हूँ।
अब आपको नीट या बोर्ड एग्ज़ाम में देखिए क्वेश्चन कैसे पूछेगा वो समझ लीजिए। जैसे आप सीधा सीधा अब बात करते हैं ध्यान से, समझिएगा मेरी बात को। केस फ़र्स्ट में है, for pure resistive circuit resistive circuit circuit. Pure resistive circuit का मतलब जो पहले पढ़ाए थे, याद कीजिए, प्योर रजिस्टिव मतलब एगो रजिस्टर दिखाइएगा और उसमें एसी सोर्स लगा दीजिएगा। तो जब हम प्योर रजिस्टर का आपको सोल्यूशन करे तो उसमें पावर पावर नहीं वहाँ डिराइव करके दिखाए थे, क्योंकि हमको हर जगह चार जगह पावर डिराइव करना पड़ता। प्योर रजिस्टर के लिए अलग, प्योर कैपेसिटर के लिए अलग, प्योर इंडक्टर के लिए अलग, एलसीआर सीरीज़ के लिए अलग। तो एलसीआर सीरीज़ के लिए निकाल दिए तो इसलिए आपका सब अब यहाँ से निकल जाएगा। इसमें देखना क्या है अब, तो देखिए आपको ये देखना पावर एवरेज का फॉर्मूला तो आपको पता है। अब इसमें कॉस फाई का वैल्यू क्या होना चाहिए, तो प्रियांशी आप बताइए इसका फ़ेज़ डिफरेंस फाई क्या होगा? प्योर रजिस्टिव सर्किट में फाई का वैल्यू क्या होता है?
ज़ीरो।
ज़ीरो होता है, वेरी गुड। तो ज़ीरो होता है फाई, तो कॉस फाई तो वन होगा, इसलिए एवरेज पावर का जो फॉर्मूला होगा E R M S, I R M S और कॉस ज़ीरो। तो कॉस ज़ीरो तो आप समझ ही सकते हैं कि क्या होगा, देख लीजिए बात समझ लीजिए, कॉस ज़ीरो वन होता है, यानी एवरेज पावर का फॉर्मूला जो हो जाएगा यहाँ पर आप लिख सकते हैं E R M S, I R M S या फिर E naught I naught by two भी लिख सकते हैं, क्योंकि इसमें कॉस फाई वन हो गया, इसलिए जहाँ जहाँ आपको पावर निकालना रहेगा प्योर रजिस्टर में, तो ये देखिए ध्यान से समझ लीजिए, मैक्सिमम वोल्टेज पावर दिया रहेगा तो टू से डिवाइड होगा, जो पावर निकल के आएगा, और आर एम एस में रहेगा तो सीधा मल्टीप्लाई होगा, पावर इक्वल टू वोल्टेज गुने करंट हो गया रजिस्टर के केस में। लेकिन केस सेकंड में चलते for pure capacitive, case second में चलते ध्यान से देखते रहिएगा, फॉर प्योर कैपेसिटिव और इंडक्टिव सर्किट, इंडक्टिव सर्किट मतलब प्योर कैपेसिटर रहे या प्योर इंडक्टर रहे, यानी सर्किट में आप ऐसा जोड़ दीजिए सोर्स प्योर कैपेसिटर वाला, या फिर आप ऐसा जोड़ लीजिए प्योर इंडक्टर का। आप बताइएगा गौरव, बताइए कि दोनों में फ़ेज़ डिफरेंस क्या क्या होता है? इस केस में फ़ेज़ कितना होगा और इस केस में फ़ेज़ कितना होगा, दोनों का आंसर बताना है, दोनों का आंसर आपको बताना है। प्योर इंडक्टर में फ़ेज़ कितना होता है, प्योर कैपेसिटर में फ़ेज़ कितना होता है, जल्दी से बताइए फास्ट में एकदम।
तो वो क्लास नहीं कर रहा है।
अच्छा तो कितना होगा आप ही बताइए।
सर
90 डिग्री दोनों में होता है,
ऐसा पाई अब या
होता है ना। और कॉस 90 क्या होता है आप सोच लीजिए, कॉस 90 क्या होता है आपका ज़ीरो होता है, देख लीजिए ध्यान से क्या है, कॉस 90 ज़ीरो होगा। सलोनी सही जवाब है आपका। तो चलिए कॉस 90 ज़ीरो जब होता है तो एवरेज पावर क्या लिख सकते हैं आप खुद सोचिए, है ना। तो एवरेज पावर अब जो हो गया यहाँ ज़ीरो हो गया, यानी कि आपके पास दो ऐसा इंस्ट्रूमेंट मिला है जो पावर कंज्यूम नहीं करेगा।
जीरो।
कौन कौन? तो कैपेसिटर और इंडक्टर जो है पावर कंज्यूम नहीं करता है, इस बात को समझ लीजिए अच्छी तरह से, ठीक है। वो पावर कंज्यूम नहीं करेगा। क्या होगा, पावर कंज्यूम आपका नहीं करता, इस बात को समझ लीजिए। तो लेकिन प्योर कैपेसिटर और प्योर इंडक्टर से कोई इंस्ट्रूमेंट नहीं बन सकता है, नहीं तो आप बताइए एनर्जी कंजर्वेशन रूल का तो वायलेशन हो जाएगा, मतलब एनर्जी कंजर्वेशन लागू ही नहीं होगा। इसलिए प्योर कैपेसिटर सिर्फ़ कोई वर्क नहीं कर सकता है, प्योर इंडक्टर सिर्फ़ कोई वर्क नहीं कर सकता है, क्योंकि पावर ही नहीं कंज्यूम करेगा तो वर्क वो कैसे करेगा। हाँ, लेकिन सीरीज़ में भी जब रखिएगा तो हम लोग अब ऐसा कंडीशन जनरेट करेंगे जिसमें ये दोनों पावर कंज्यूम करना बंद कर दे और काम होता रहे, तो सिचुएशन आगे देखेंगे। लेकिन देखिए अब एक और बात बताते हैं, ध्यान से समझिएगा, केस है या क्वेश्चन है जो आप समझ लीजिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आपको आरसी सर्किट में पावर कंज्यूम निकालना है फॉर आरसी सर्किट, और वो भी सीरीज़ में आरसी है, सिर्फ़ ये है, देख लीजिए ध्यान से, एसी में जोड़े हुए हैं, आर है और सी है, सीरीज़ आरसी सर्किट है। अब इसमें क्या क्या हो सकता है पॉसिबिलिटी, घटनाएँ, वो देखिए ध्यान से। अगर कोई इसमें जेड का हमको फॉर्मूला पूछ दे आरसी सर्किट में तो मैं क्या लिखूँगा, मैं एकदम आराम से लिखूँगा R square plus X C minus XL का हो, जो नहीं है उसको छोड़ दीजिए, कहानी खत्म।
मतलब सीरीज़ एलसीआर आपको अगर याद है ना तो सब कुछ आपको याद हो जाएगा। आप सोच लीजिए, जेड का फॉर्मूला लिखा गया, कॉस फाई का भी फॉर्मूला लिखा जाएगा यहाँ से। कॉस फाई बराबर होता था आर बाई जेड, तो आर बाई जेड यही होगा। और जब सोल्यूशन करने चलिएगा तो R by under root R square और एक्स सी का होल स्क्वायर हो जाएगा। और एवरेज पावर अगर कंज्यूम करना हो तो आपको कोई बात नहीं है, ई आर एम एस होगा, I R M S होगा और कॉस फाई, और कॉस फाई अभी निकाल के दिखा दिए हैं। देखिए मैं आपको क्वेश्चन बनाने का टेक्निक समझा रहा हूँ, एग्जाम में सीरीज एलसीआर आएगा इसकी कोई गारंटी नहीं है। आपको मेहनत करना पड़ेगा इस चैप्टर में कुछ ज्यादा ही, क्योंकि इसमें नए नए टर्म बहुत ज्यादा आ गया है। ठीक है, अब देखिए आरसी सर्किट में हम लोग ऐसे सोल्यूशन करेंगे और कहेगा, अब आपसे पूछेगा कि आरसी सर्किट में करंट आगे कि वोल्टेज आगे, क्या बोलिएगा? Pure resistor, pure capacitor, pure inductor में तो याद है, आरसी सर्किट में कौन आगे होगा? बोलिए जरा ध्यान से। तो करंट आगे होगा, करंट, हाँ सही है सलोनी आपका जवाब, करंट आगे होगा। क्यों? क्योंकि करंट जो है आगे करता है ये, ये तो कुछ करता ही नहीं है, लेकिन हाँ 90 डिग्री नहीं होगा। अब कॉस फाई का वैल्यू वहाँ से निकालना पड़ेगा, वहाँ से फाई निकालिएगा, 90 डिग्री नहीं होगा, 90 डिग्री से कम होगा। ठीक है, यानी कहने का मतलब आरसी सर्किट में करंट आगे होगा, लीड करेगा, लेकिन 90 डिग्री से नहीं, 90 डिग्री से जीरो से ज्यादा होगा, 90 से कम होगा। तो यहाँ पर अब जो है फॉर एल आर सर्किट देख लेते हैं। L R circuit, L R circuit की जब बात कीजिएगा तो ये जो है आपका इंडक्टर है, देख लीजिए, बात समझ लीजिए अच्छी तरह से। मैं देखिए श्री फॉर एल आर सर्किट के लिए क्या करना है, तो एल आर सर्किट जब होगा, देखिए ये सब आपका नीट में जानते हैं ना, फेमस फेमस क्वेश्चन है, ये सब आएगा डायरेक्ट पे, आपको लगा कि सर नहीं पढ़ाए हैं और हम सब पढ़े ले रहते हैं, क्योंकि इसी में सब मिला हुआ है। सीरीज एलसीआर से ही सारा इसका सोल्यूशन निकल जाता है, उसी को टेक्निक को बता रहे हैं, ध्यान समझिएगा। देखिए हम चाहते तो बार बार अलग सर्किट भी पढ़ा सकते थे, अलग सर्किट को पढ़ने से बहुत टेंशन होगा आपको, बहुत ज्यादा थ्योरी हो जाता है। सीरीज एलसीआर से सब कुछ निकाल सकते हैं। यहाँ जेड निकालना हो तो आप क्या कीजिएगा, आप खुद सोचिए, जेड बराबर क्या लिखिएगा, under root R square plus XL का होल स्क्वायर होगा, ठीक है, सिंपल सा बात है। कॉस फाई यहाँ निकालना है तो आर बाई जेड होगा, सीधा सीधा बात है। जब जेड होगा तो जेड का फॉर्मूला आपको पता है क्या है, आर स्क्वायर प्लस एक्सएल का होल स्क्वायर होगा। अब इसमें करंट आगे होगा कि पीछे होगा ये बताइए। अब इसमें करंट आगे होगा या पीछे होगा? तो करंट इसमें पीछे होगा, क्योंकि एलआर सर्किट में इंडक्टर जो है करंट को पीछे करेगा, लैग बिहाइंड होगा। वेरी गुड, करंट लैग कर जाएगा क्योंकि रेजिस्टेंस जो आर है वो कुछ करता नहीं है। तो इसका मतलब ये हुआ कि करंट पीछे होगा, लेकिन कितना डिग्री, नब्बे डिग्री नहीं होगा, क्योंकि कॉस फाई का वैल्यू यहाँ जो आएगा उतना डिग्री पीछे होगा। ये बात ध्यान रखिएगा। अब एवरेज पावर कंज्यूम जब लिखिएगा तो एवरेज पावर कंज्यूम जो होगा, एवरेज पावर तो यहाँ पर हो जाएगा E R M S, I R M S और कॉस फाई। और कॉस फाई निकालने का तरीका याद रखिएगा, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है कॉस फाई, बहुत जगह दिमाग खराब करता रहेगा आपका, इस बात को समझ लीजिएगा। कॉस फाई को इस तरह से याद कीजिएगा पिक्चर के साथ कि कभी आपको कंफ्यूज ये नहीं करे, डायरेक्ट फॉर्मूला कभी मत रखिएगा, ठीक है। <clears throat> तो इसी तरह से एल आर सर्किट और एल सी सर्किट भी होगा। जो सर्किट रहे, देखिए सिंपल सा याद कर लेना है कि एल सी आर सर्किट का इंपिडेंस का फॉर्मूला क्या होता है, कॉस फाई का क्या होता है, पावर कंज्यूम का क्या होता है। उसके बाद जो भी सर्किट रहे, एल आर रहे, आर सी रहे, एल सी रहे, जो भी रहे, जो नहीं रहेगा वो फार्मूला से सीधा वहाँ मिटा दीजिएगा, नहीं जीरो कर, उसके बदले आंसर आ जाएगा आपका। तो इसका भी स्क्रीनशॉट एक बार ले लीजिए, उसके बाद फिर आगे बढ़ जाते हैं हम। देखिए इसके बाद पढ़ना है इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस। एक वाटलेस करंट भी है, क्या है, वाटलेस करंट और इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस। वाटलेस करंट और इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस
Sir electrical resonance next class में पढ़ाइएगा।
बहुत सिंपल है, वो ज्यादा कुछ नहीं है, दस पंद्रह मिनट का काम है सब। जो मेन चीज था एसी का वो पार कर चुका है, अब मेन चीज कोई नहीं पाना है। एग्जाम में इधर से अब जो पढ़ेंगे उधर से थोड़ा कम आता है। मेन आपका देखिए पावर कंज्यूम बार बार पूछेगा, एल जी इंपिडेंस का फॉर्मूला पूछेगा, एलसीआर सर्किट सबसे इंपॉर्टेंट है। देखिए वाटलेस करंट, वाटलेस करंट। ये पावर का ही क्वेश्चन है, वाटलेस करंट क्या होगा? तो आप खुद सोच लीजिए किस किस सर्किट में पावर कंज्यूम नहीं होता है भाई? तो आपका प्योर कैपेसिटर में, प्योर इंडक्टर में। तो वैसा सर्किट जिसमें करंट फ्लो होने के बाद भी पावर कंज्यूम नहीं हो तो उस करंट को क्या कहते हैं? वाटलेस करंट कहते हैं। यानी ये डेफिनेशन है, इसमें कुछ है नहीं, है ना। In case of pure capacitor, capacitor और inductor power consume if is zero, so current in this circuit is known as क्या? वाटलेस करंट। ये सिंपल एक डेफिनेशन था, वाटलेस करंट। सिंपल डिफाइन कर सकते हैं वाटलेस करंट को क्या कहते हैं, इसमें कोई फार्मूला फार्मूला नहीं है वाटलेस करंट, ठीक है। अब रेजोनेंस की बात करते हैं, मेन वही टॉपिक एक है, इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस की बात करते हैं, ठीक है। इसको देख लीजिए, इसके इसमें तो ज्यादा कुछ नहीं, इसको मिटाने जा रहे हैं, ठीक है, क्योंकि जो पढ़ना है उसको देख लेते हैं। तो इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस क्या होता है और रेजोनेंस क्या होता है उस बात को समझिए। इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस और रेजोनेंस मेनली इसी पॉइंट को समझना बाकी रह गया, ठीक है। देखिए इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस और रेजोनेंस की बात करते हैं कि आखिर क्या हो सकता है, पॉसिबिलिटी, संभावना, ठीक है। तो देखिए electrical resonance, electrical resonance, resonance, देखिए रेजोनेंस एक कंडीशन है किसी भी सिस्टम का जिसमें वह सिस्टम अपना मैक्सिमम इफिशियंसी शो करता है, यानी मैक्सिमम वर्क होता है उस कंडीशन में, उसी कंडीशन को रेजोनेंस कहते हैं। जैसे सिंपल सा बात है, आप समझ लीजिए बात को। रेजोनेंस सबसे पहले वर्ड यूज होता है पेंडुलम के केस में, यानी कि एसएचएम के केस में। आप क्या कीजिए, एक दोस्त को बैठा दीजिए कहाँ पर, झूला पर। झूला पर एक दोस्त को बैठा दीजिए, बैठा हुआ है वो बेचारा आराम से झूला पकड़ करके। आप यहाँ पर खड़े हो जाइए, वो भी आराम से खड़े रहिए यहाँ पर। और इसको हर बार आप फोर्स लगाइए, कब, इधर फोर्स आपको लगाना है अपना।
थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, हल्का सा फोर्स लगा के इधर छोड़ दीजिए। ये अब इधर जाएगा इधर जाएगा और फिर इधर आएगा। जैसे ही यहाँ पर आया, फिर दोबारा आप फोर्स लगा दीजिए। तो इसका एम्पलीट्यूड मतलब ऑसिलेशन का जो दायरा है, एम्पलीट्यूड है, वो बढ़ जाएगा। यानी फिर अब थोड़ा ज़्यादा ऊपर तक जाएगा, फिर लौट के आएगा, थोड़ा ज़्यादा जाएगा, फिर लौट के यहाँ आएगा। जैसे ही लौट के आया, फिर से एक बार फोर्स लगा दीजिए। अब इससे ज़्यादा थोड़ा और दूर जाएगा ये, फिर दूर तक जाएगा और फिर लौट के यहाँ आएगा, फिर हल्का सा फोर्स लगा दीजिए, फिर ये दूर और जाएगा, फिर लौट के आएगा और फिर दूर जाएगा। इसी क्रम में आप क्या कर रहे हैं, हल्का हल्का फोर्स लगा रहे हैं, एकदम धीरे धीरे फोर्स लगा रहे हैं, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा। और सर्टेन इंटरवल, लेकिन एक बात आपका ध्यान रखिए, एक बात इसमें सीखे हैं कि जितना देर में लौट के यहाँ पर आ रहा है उतना ही देर के बाद आप फोर्स लगा रहे हैं। यानी कि इसको इधर जाने का जो कंडीशन है और आपका जो फोर्स लगाने का कंडीशन है वो इक्वल टाइम इंटरवल के बाद है, उसको टाइम पीरियड कहते हैं। इक्वल टाइम इंटरवल के बाद है, या इसका उल्टा कह सकते हैं कि इसकी फ्रीक्वेंसी सेम है, यानी ये सर्किट है और ये सोर्स है, यानी कह सकते हैं ये सिस्टम है, ये एक्सटर्नल एजेंट है। सिस्टम एक्सटर्नल एजेंट का फ्रीक्वेंसी अगर मैच कर जाए, यानी दोनों का फ्रीक्वेंसी सेम हो जाए, जैसे इस कंडीशन में सेम हो गया है, उस कंडीशन में कोई भी सिस्टम आपने मैक्सिमम इफिशियंसी के साथ वर्क करेगा, ऑसिलेट करेगा, पेंडुलम मैक्सिमम एफिशिएंसी के साथ वर्क करेगा। इसी कंडीशन को रेजोनेंस कहते हैं। अब देखिए एलसीआर सर्किट में क्या होगा, इसी तरह का कंडीशन अगर है तो एलसीआर सर्किट में क्या होगा, तो यहाँ पर एक है आपका सर्किट, कैपेसिटर है, इंडक्टर है, है ना, और एक बाहर का सोर्स है। आपको मैं सिंपल सा एग्जांपल बता सकता हूँ क्योंकि हम लेबोरेटरी में खड़े नहीं हैं कि आपको एक्सपेरिमेंट करके दिखा दूँगा, लेकिन थोड़ा सा तो हम समझा ही सकते हैं। आपके घर में इन्वर्टर लगा हुआ होगा जरूर, फ्लैट में, इन्वर्टर में, जहां भी रहते हैं। जरा गौर कीजिएगा, जैसे ही लाइन चला जाता है इन्वर्टर ऑन हो जाता है अपने से, और पंखा का आवाज जो है थोड़ा सा बदल जाता है। ये ध्यान दिए होंगे बहुत बार आप, ऐसा हुआ आपके साथ? बताइए, हमेशा होता है, है ना। जब बदल जाता है तो अब याद कीजिए कि क्यों बदल जाता है।
वही बात बता रहे हैं, है ना? हमने कहा कि आपके घर के घर में इन्वर्टर लगा हुआ होगा। लाइन जब चला जाता है तो देखिएगा उस पंखा जो चल रहा होगा उसका आवाज़ थोड़ा सा बढ़ जाता है या कुछ दूसरी तरह से होने लगता है आवाज़। तो ऐसा क्यों होता है? तो उसका एक बहुत बड़ा ही कारण है। उस कारण को हम बतलाते हैं कि क्या है आखिर। देखिए, ये जो सर्किट सेट किया जाता है किसी भी कंपनी में, पंखा में ही तीनों था लगा हुआ। जब यहाँ सेट किया जाता है तो इधर से जो फ्रीक्वेंसी आ रहा है, उस फ्रीक्वेंसी के हिसाब से उसको सेट किया जाता है। ऐसा नहीं कि जैसे मन तैसे आप सेट कर दीजिएगा और काम आपका होने लगेगा। ये बात आप समझ सकते हैं अच्छी तरह से। ठीक है? इवन हर एक इंस्ट्रूमेंट पर आपको लिखा भी रहता है कि आपका उसका फ्रीक्वेंसी क्या है और हर्ज क्या है। आप सिंपल एक मोबाइल चार्जर लीजिएगा ना तो उसमें भी तीनों सर्किट ये लगा हुआ है। बिना इस तीनों का वर्क नहीं होता और उसमें भी फ्रीक्वेंसी लिखा रहता है। आप अपने मोबाइल चार्जर पर देखिएगा इधर, ऐसे तो हमको दिख रहा है इसमें, लेकिन आप लोग को दिखेगा पता नहीं, है ना? देखिएगा इसमें तीन लाइन के बाद देखिए, दिख रहा है सर्किट में थोड़ा बहुत नहीं दिख रहा होगा आप लोग को। रुकिए, हम थोड़ा सा दिखाने की कोशिश तो करेंगे। कैमरा का इतना जूम नहीं है कि दिखा देगा। देखिए, जो यहाँ बहुत सारा लाइन लिखा हुआ है ना तो आप अपने चार्जर में देखिएगा तीन चार लाइन के बाद तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, जो थोड़ा महीन महीन रहता लिखा हुआ, यहाँ बहुत सारा चीज़ लिखा हुआ रहता है। इनपुट में क्या होना चाहिए भाई? तो 100 से 240 वोल्ट का पोटेंशियल होना चाहिए, फ्रीक्वेंसी 50 हर्ज होना चाहिए। 50 हर्ज टू 60 हर्ज लिखा हुआ है। करंट कितना खाएगा? तो 0.2 यानी मिली एम्पियर में करंट खाएगा। आउटपुट कितना देगा? पाँच वोल्ट देगा। करंट कितना देगा आउटपुट में? तो एक हज़ार मिली एम्पियर देगा। मतलब कि वन एम्पियर उसको कह सकते हैं आप सिंपल भाषा में। यानी कि हर एक सर्किट पर लिखा रहता है। आप बल्ब भी लीजिएगा ना, उस पर भी फ्रीक्वेंसी लिखा रहेगा। सेफल बल्ब ले लीजिए, जो भी लीजिएगा इंस्ट्रूमेंट आपके, सब पर फ्रीक्वेंसी लिखा रहता है। आप फ्रीक्वेंसी लिखने का मीनिंग और मतलब क्या होता है, उसको समझना है। तो यही सर्किट में सब कुछ लगा हुआ रहता है। एक्चुअली क्या होता है ना कि जब आपका फ्रीक्वेंसी दोनों का मैच कर जाता है, जब दोनों का फ्रीक्वेंसी मैच कर जाएगा, इक्वल हो जाएगा, उस कंडीशन में इसमें करंट सबसे ज़्यादा फ्लो करेगा रेजोनेंस में, क्योंकि वर्क सबसे अच्छा होता है। तो इसमें जो करंट होगा वो एकदम मैक्सिमम एफिशिएंसी के साथ फ्लो करेगा, है ना, और सर्किट बहुत अच्छे से बजेगा।
रेजोनेंस के कारण ही सारा कम्युनिकेशन भी होता है। कम्युनिकेशन का मतलब मोबाइल आपका वर्क जो कर रहा है, आप रेडियो बजाते हैं, उसका जो वर्क कर रहा है। कभी ना कभी तो मोबाइल में रेडियो मिर्ची ज़रूर बजाए होंगे, है ना? पटना में है तो पटना में रेडियो मिर्ची बहुत फ़ेमस है है ना? 98.3 एफएम है ना? 98.3 एफएम लेकिन आपको पता है, ये इसकी फ्रीक्वेंसी लिखी रहती है मेगा हर्ज फ्रीक्वेंसी होता है। अब आप क्या कीजिए, ध्यान से समझिएगा मेरी बात को। आप अपने मोबाइल में 98.3 लिखिएगा ना तो गाना बड़ा अच्छा बजता है, एकदम तेज आवाज़ में, साफ़ सुथरा आवाज़ में। आप मैन्युअली उसको फिट कर दीजिए 98.4 तो गाना भी बजेगा और खरखराहट भी रहेगी। लेकिन 98.5 अगर करके सेट कर दीजिएगा ना तो गाना लगेगा कि हल्का हल्का बज रहा है, बट खरखराहट इतना ज़्यादा हुआ कि आपको सुनाई नहीं देगा। उसी तरह से 98.2 कर दीजिएगा तो गाना बजेगा भी, खरखराहट भी रहेगा। 98.1 कर लीजिएगा तो आप अभी भी जा करके आप घर में बैठे हुए वहाँ भी कर सकते हैं, है ना? तो देखिए यहाँ भी गाना बजेगा, बहुत कम खरखराहट ज़्यादा होगा। That means कहने का मतलब क्या हुआ? 98.3 पर ही क्यों बजता है सबसे अच्छा? तो इसका उदाहरण ये हुआ कि गांधी मैदान के पास इसका टावर लगा हुआ है, जहाँ रेडियो स्टेशन है, रेडियो मिर्ची का, है ना? तो अब देखिए ध्यान से, अब वहाँ से रेडियो प्रसारण जब हो रहा है ना तो इतना फ्रीक्वेंसी पर आपका क्या हो रहा है? इतना फ्रीक्वेंसी का वेव आपके रूम में अभी भी प्रेजेंट है, हमारे भी रूम में प्रेजेंट है। अब मोबाइल जब इतना फ्रीक्वेंसी निकालना शुरुआत करेगा, मतलब ये सोर्स का काम करेगा, जो सोर्स यहाँ लगा रहे हैं ना, तो रेडियो मिर्ची के स्टेशन से ये सोर्स का वेव जो है वहाँ से हवा में छोड़ दिया जाता है। अब ये फ्रीक्वेंसी हर एक रूम में प्रेजेंट है, हर एक जगह प्रेजेंट है। अपने मोबाइल का जब फ्रीक्वेंसी, मोबाइल में भी ये तीनों सर्किट लगा हुआ है, अपने मोबाइल का जब फ्रीक्वेंसी, हमारे मोबाइल का फ्रीक्वेंसी जब 98.3 निकालना शुरुआत कर देगा तो दोनों का फ्रीक्वेंसी आपस में मैच कर जाएगा और तभी रेडियो वर्क करता है। इसी कंडीशन पर मोबाइल भी वर्क करता है सारा, है ना? बिना रेजोनेंस का कोई काम नहीं होता है, बस इंस्ट्रूमेंट पे इस बात को याद कर लीजिए। रेजोनेंस से हटिएगा, इंस्ट्रूमेंट का आवाज़ गड़बड़ा जाएगा। आया समझ में? तो कहने का मतलब ये हुआ, हर एक का फ्रीक्वेंसी अलग अलग होता है, 90, है ना? तो इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस के समय क्या होगा? अब करंट वाला सर्किट है तो करंट मैक्सिमम होगा, ऑसिलेशन वाला है तो एम्पलीट्यूड मैक्सिमम होगा। बात समझ लीजिए, रेजोनेंस वर्ड का मतलब क्या होता है। जैसे कहने का मतलब ये हुआ, एक और एग्जांपल, सिंपल एग्जांपल देते हैं, है ना?
जैसे मैं आप लोग को पढ़ा रहा हूँ, हम हो गए सोर्स, क्या हो गए? सोर्स, और आप क्या हो गए? सर्किट, स्टूडेंट, है ना। अब बताइए, जो मैं बात बोलूं वही बात आप करते जाएँगे तो आपका रिजल्ट मैक्सिमम होगा, क्योंकि मेरा टोन, मेरा फ्रीक्वेंसी आपके फ्रीक्वेंसी से मैच कर रहा है, तो आप रेजोनेंस में आ जाएँगे। सोर्स रेजोनेंस में नहीं आएगा, सिस्टम रेजोनेंस में आ जाएगा। मेरे अनुसार चलेंगे तो आप रेजोनेंस में रहेंगे, यानी ट्यूनिंग मैच करता रहेगा, तो आपका रिजल्ट सबसे अच्छा होगा। और हम कहेंगे कि नहीं आज नहीं पढ़ना है, तो कहेंगे नहीं आज ही पढ़ा दीजिए सर, तो हम आधा मन से पढ़ाएँगे। नहीं, फिर कहिए हम कहेंगे नहीं आज पढ़ना, आप कहेंगे नहीं पढ़ेंगे, तो भी उसमें आपको घाटा है। मतलब कि ये 98.3 जो रेडियो स्टेशन से रिलीज हो रहा है ना, वो अपना फ्रीक्वेंसी नहीं मैच करेगा। आप अपने मोबाइल के फ्रीक्वेंसी को मैच करवाना पड़ेगा। ध्यान से समझ लीजिए मेरी बात को, हम क्या कहना चाह रहे हैं। आप अपने फ्रीक्वेंसी को मैच कराइए, तब आप रेजोनेंस में रहिएगा और तब आपका रिजल्ट सबसे अच्छा होगा। उसी तरह से इलेक्ट्रिकल आपके घर में जो करंट आ रहा है, मान लीजिए कि यहाँ पर सबसे बगल में अगर करंट की बात करें तो बाढ़ में एनटीपीसी लगा हुआ है। अब एनटीपीसी थर्मल पावर प्लांट जो बाढ़ में है, वहाँ से इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन हो रहा है और वहाँ जो जनरेटर घूम रहा है, एसी जनरेटर जो पढ़ाए थे, वो एक सक, एक मिनट में आते एक सेकंड में पचास बार ये रोटेशन मार रहा है, यानी उसकी फ्रीक्वेंसी फिफ्टी हर्ट्ज है जनरेट करने का करंट का। मतलब जो करंट का इक्वेशन आप बताए थे ये ऐसे, ये एक सेकेंड में फिफ्टी हर्ट्ज हो रहा है, फिफ्टी हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी मार रहा है वो बाढ़ वाले स्टेशन वाला जो जनरेटर चल रहा है, एक सेकंड में पचास चक्कर मार रहा है, तो एक मिनट में तीन हजार चक्कर, यानी कि ओमेगा हो गया उसका थ्री थाउजेंड आरपीएम हो गया, इतना है। ये अपना चाल नहीं बदलेगा। अब आप जो इंस्ट्रूमेंट लगा रहे हैं उस सर्किट का फ्रीक्वेंसी उसके फ्रीक्वेंसी के बराबर मैच करवाना पड़ेगा, और नहीं तो आपका सर्किट अच्छा से नहीं चलेगा, वर्क नहीं करेगा, खराब हो जाएगा। थोड़ा सा और अगर नॉलेज होगा बाद में, अभी कभी समझिएगा बात को, अभी तो नहीं समझ में आएगा बहुत लोगों को, है ना। पंखा सीधा जल जाएगा ना आपका, पंखा सीधा जल जाता कॉइल, तो हम लोग बाइंडिंग करवाने के लिए दुकान पर जाते हैं। दुकानदार फिजिक्स का पढ़ा लिखा आदमी नहीं होता है, लेकिन जानते हैं जितना टर्न बाइंडिंग रहता है उतना ही टर्न बाइंडिंग वो डालता है, गिन करके डालता है, ज्यादा और कम नहीं डालेगा, क्योंकि बाइंडिंग अगर ज्यादा डालिएगा तो इंडक्टर का वैल्यू बदल जाएगा। अब बदल जाएगा तो कंपनी ओके टेस्टेड लिख करके पंखा पर भेजता है, और हम लोग बाहर भी बनवा लेते हैं। तो बाहर बनवाते हैं तो जब कॉइलिंग बाहर बदलता है ना, तो मिस्त्री का ये काम होता है कि वो कंपनी वाला कितना टन डाला है।
है ना, उतना ही टर्न वो डालेगा। ज़्यादा कम, ज़्यादा भी नहीं कर सकता, कम भी नहीं कर सकता है, क्योंकि ज़्यादा कम करेगा तो जानते क्या होगा, इसका फ्रीक्वेंसी जो पंखा में, देखिए ध्यान से समझिएगा, एक बात और समझिएगा, हर एक पंखा में कंडेंसर लटका हुआ रहता है, हम पिछले क्लास में ही बता दिए थे, है ना, और अभी भी बताए थे। तो कंडेंसर जो लटका हुआ रहता है, यानी कैपेसिटर जो लटका रहता है, वो आपको 2.5 माइक्रोफैराड का होता है। रियल लाइफ में जो आपके घर में लगा हुआ रहता है जनरली उसकी पंखा की बात कर रहे हैं। आप इसको हटा के टू माइक्रोफैराड का कैपेसिटर लगा दीजिए, आपका फ्रीक्वेंसी बदल जाएगा, आपका पंखा से काम नहीं करेगा। यानी कि कंपनी जितना का है उतना ही का लगाइए, ज़्यादा कम का मत लगाइए, और नहीं तो ये पावर भी कंज्यूम ज़्यादा करेगा और वर्क भी अच्छे से बिल्कुल नहीं करेगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। इसलिए इंस्ट्रूमेंट में जो इंस्ट्रूमेंट में जितना का कैपेसिटर कहाँ लगा है उतना ही का रहने दीजिए। अपने मन से ये नहीं कीजिए कि अच्छा पंखा का स्पीड घट गया है तो बड़ा कर देते हैं, छोटा कर देते हैं, ऐसा कभी मत कीजिएगा, है ना। वो पंखा को भी जला देगा, मोटर को भी जला देगा, काम भी करने नहीं देगा अच्छा से, पावर ज्यादा कंज्यूम करेगा। और जब फ्रीक्वेंसी मैच कर जाएगा तो पावर कम कंज्यूम करके ज्यादा आपका क्या करेगा, आपका ज्यादा वर्क अच्छा करेगा, एफिशिएंसी ज्यादा होगा। तो सिंपल सा मैं बात बता देता हूँ, ध्यान से समझ लीजिएगा। मैं यहाँ से लिखता हूँ, थोड़ा सा टेंशन मत लीजिए, अभी जगह खाली है। अगर इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस में, अच्छा इसको स्क्रीनशॉट लेना है, ले लीजिए एक बार, है ना। तो अब थोड़ा लैंग्वेज लिख देते हैं इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस के बारे में क्या होता है जो, है ना, समझने के लिए सब जरूरी था। तो इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस में क्या क्या होगा आप कंडीशन, उस कंडीशन को अगर समझते हैं तो सबसे पहले तो हमको ये पता चला कि रेजोनेंस के समय एलसीआर सर्किट में है जो मैक्सिमम एफिशिएंसी होगा, करंट मैक्सिमम फ्लो करेगा। क्या करेगा? करंट मैक्सिमम फ्लो करेगा, इस बात को समझ लीजिए, है ना। तो कहने का मतलब ये हुआ आपका कि in electrical resonance, electrical resonance, resonance, in electrical resonance current in LCR circuit is maximum. क्या होगा? मैक्सिमम होगा। Current in series LCR circuit is maximum. और यदि करंट मैक्सिमम हो, यदि करंट मैक्सिमम हो for I max Z must be minimum. Sir ये क्या बात आप लिख रहे हैं? देखिए, किसी सर्किट में V बराबर I R formula लागू होता है। मैं सिंपल समझाता हूँ, ज़्यादा कोई V बराबर I R होता है लागू, तो I बराबर होता है V by are, formula सीधा समझिए। लेकिन आप सीरीज एलसी एलसीआर सर्किट में वोल्टेज तो सोर्स का फिक्स है और रेजिस्टेंस को जेड कहते हैं, रेजिस्टेंस को ही जेड कहते हैं, इसी के बदले ये आया है सिंपल। तो यहाँ पर जब इसके बदले ये आया है तो इस अगर करंट को मैक्स करते हैं आप मैक्स, तो इसको तो मिन होना ही पड़ेगा हर, हर हाल में आपको, समझ लीजिए बात को, इसको हर हाल में मिनिमम होना पड़ेगा। मिनिमम करना है, जीरो नहीं करना है, मिनिमम करना है। For Z to be minimum X C must be equal to, must be equal to XL. कहिए क्यों ऐसा लिखे सर? तो यहाँ मैं बात बताता हूँ, Z equal to होता है under root R square X C minus X L का होल स्क्वायर। अब बताइए इसको मिनिमम करना है तो कुछ मत कीजिए, इसका मैग्नीट्यूड इसका मैग्नीट्यूड इक्वल कर दीजिए तो मिनिमम होगा। यानी कि that is आप कह सकते हैं कि एट, ये बहुत बार सीबीएसई बोर्ड पूछा है और नीट भी दो तीन बार क्वेश्चन पूछा है, इसको याद कीजिएगा। At electrical resonance, electrical resonance, resonance impedance of LCR circuit, impedance, impedance of series LCR circuit, circuit Z equal to क्या होगा, आर हो जाएगा। कहिए क्यों? इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस में जब ये दोनों बराबर हो तो ये दोनों कैंसिल हो जाएगा, जैसे कैंसिल होगा जेड इक्वल टू आर होगा, यानी जेड का मिनिमम वैल्यू are रहेगा ही हर हाल में, इससे कम वैल्यू हो ही नहीं सकता, इससे ज्यादा होगा तो होगा, कम नहीं होगा। यानी कि किसी भी कंडीशन में सीरीज एलसीआर सर्किट का जेड जो होगा इंपीडेंस होगा रेजिस्टेंस से कम नहीं हो सकता है, किसी भी कंडीशन में कम नहीं हो सकता है। इसी को कहते हैं हम लोग इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस। तो इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस में जब आप बात कर रहे हैं तो एक्ससी बराबर एक्सएल था, तो एक्ससी बराबर होता है वन बाई ओमेगा सी और एक्सएल बराबर होता है ओमेगा एल। आप ओमेगा को उधर लाइए, एल को इधर, तो ओमेगा स्क्वायर इक्वल टू होगा वन बाई एल सी, इसलिए ओमेगा इक्वल टू होगा one by root under L C.
और आपको पता है कि फ्रीक्वेंसी इक्वल टू लिख सकते हैं two pi root under one by L C, ऐसा भी लिख सकते हैं। देखिए ऐसा भी लिख सकते हैं, इसको ऐसा भी लिख सकते हैं वन बाई टू पाई और root under one by L C लिख सकते हैं। देख लीजिए, बात समझिए अच्छी तरह से। कहने का मतलब ये हुआ, इस बात को समझने की कोशिश कीजिएगा, दोनों फार्मूला हो सकता है, क्योंकि ओमेगा का वैल्यू आप पहले भली भांति चिंतित हैं कि टू पाई बाई टी होता है या two pi by two pi F होता है, वहाँ से आ गया। यानी ये इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस का फ्रीक्वेंसी का फार्मूला हुआ, यानी फ्रीक्वेंसी ऑफ इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस हो गया ये, frequency of electrical resonance, electrical resonance हो गया। अब यहीं से फ्रीक्वेंसी निकालता है। देखिए फ्रीक्वेंसी के फार्मूला में रजिस्टर नहीं आया है, सिर्फ इंडक्टर और कैपेसिटर आया है। इसलिए बोले कि आप सर्किट में कोई चेंज नहीं कर सकते हैं। जैसे पंखा में कॉइल है और कैपेसिटर दोनों लटका हुआ है, किसी एक को भी चेंज कर दीजिएगा, इंडक्टर मतलब कॉइल का नंबर ऑफ टर्न और कैपेसिटर, क्योंकि इंडक्टेंस का फॉर्मूला याद है सेल्फ इंडक्टेंस की, भूलिए गए अभी तक, म्यू नॉट एन स्क्वायर और एरिया गुने लेंथ था, area I into length. Self inductance का फॉर्मूला याद कर लीजिए, म्यूचुअल इंडक्टेंस का निकलवाए थे इसके पिछला चैप्टर में। और कैपेसिटेंस का फॉर्मूला तो A epsilon naught by D होता है। आप किसी को भी अगर चेंज करते हैं तो फ्रीक्वेंसी बदल जाएगा, आप फ्रीक्वेंसी बदल जाएगा तो रेजोनेंस नहीं हो पाएगा, और रेजोनेंस नहीं हो पाएगा तो सोर्स का फ्रीक्वेंसी कभी नहीं बदलता। याद कीजिए आपका एसी जो घर में आता है ना बाहर से, जैसे कि हम अभी बता रहे थे बाहर एनटीपीसी से आता है और भी बहुत जगह से आता है, बहुत जगह आपका इंडिया में पावर प्लांट लगा हुआ है, है ना। तो कहने का मतलब वहाँ पर जो पावर सभी पूरे इंडिया में जितने जगह जनरेटर लगा हुआ पावर प्लांट पर, सबका फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज है, सभी का फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज है। इवन मैं कहूँ पूरे वर्ल्ड में जितना जनरेटर है सबका फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज है पावर प्लांट वाले का। अमेरिका में सिर्फ चलता है 60 हर्ट्ज, बाकी सभी जगह 50 हर्ट्ज का फ्रीक्वेंसी चलता है। अब वहाँ वैसा क्यों चलता है, आगे अब पढ़ेंगे स्टडी करेंगे तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। अभी वहाँ उतना डिस्कशन करने की जरूरत नहीं है। तो सबसे पहले यहाँ मेन पॉइंट ये समझना है, इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस में करंट मैक्सिमम होगा, जेड का वैल्यू मिनिमम होगा, जेड का मिनिमम वैल्यू आर के बराबर होगा, उससे कम नहीं हो सकता है। इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस में impedance of the circuit R होगा। रेजोनेंस का फॉर्मूला क्या होगा, और देखिए इंडक्टेंस सेल्फ इंडक्टेंस ये सब मिला करके वहाँ आता है। इसे सर्किट में अपने मन से आप कुछ नहीं कर सकते हैं, जो कंपनी बना के भेजा है उसी के अनुसार वो चलेगा, बस इतना याद रखिएगा। रेजोनेंस आपको करवाना है हर हाल में, ठीक है। तो ये हो गया इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस। इसका ग्राफ है एक, क्या है इसका ग्राफ है, उस ग्राफ को भी देख लेते हैं थोड़ा सा, उस ग्राफ को भी देख लेते हैं। इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से।
चलिए तो ग्राफ को भी देख लेते हैं। इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस में जो ग्राफ है उस ग्राफ को भी स्टडी कर लेते हैं थोड़ा सा। और ग्राफ वही बताएँगे जो अभी आपको समझा रहे थे, और ज्यादा कुछ नहीं करना है। देखिए इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस का ग्राफ जब भी देखेंगे आप, कहीं भी देखेंगे इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस का ग्राफ, तो सिंपल ग्राफ होगा, इधर करंट है, है ना, इधर फ्रीक्वेंसी है या ओमेगा जिसको कह सकते हैं, दोनों में से किसी को आप लिख सकते हैं। और रेजोनेंस के समय जो ग्राफ होगा वो ऐसा होगा ग्राफ। कहने का मतलब ये हुआ, जरा गौर से समझिएगा, ये करंट का मैक्सिमम वैल्यू है एंड इसको एम्पलीट्यूड ऑफ करंट कहते हैं, I max कहेंगे इसको, इसी को आई नॉट कहते हैं। सर्किट में जो करंट मैक्सिमम एम्पलीट्यूड फ्लो करेगा। अब इसके जस्ट नीचे चले जाइए तो ये होगा रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी हो गया, ये ओमेगा नॉट है, यही रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी है, रेजोनेंस है, रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी है ये, कौन, ओमेगा नॉट, ओमेगा नॉट को रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी कहते हैं, यही रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी, इस पर आपको सबसे ज्यादा होगा। लेकिन अभी एक बजा रहे थे कि रेडियो मिर्ची में जब बजाइएगा तो एक सर्टेन समय के बाद फ्रीक्वेंसी से वो बजना बंद हो जाता है। तो इधर भी था एक ओमेगा वन, इधर भी था एक ओमेगा टू, और इसका हम फ्रीक्वेंसी एग्जांपल में लिए थे 98.5, इसका फ्रीक्वेंसी एग्जांपल में लिए थे 98.1 लिए थे, रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी का फ्रीक्वेंसी लिए थे 98.3, एग्जांपल के तौर पर लिए थे आपको एफएम जो हम लोग बजाते हैं। तो फ्रीक्वेंसी आप दोनों का चेंज इन फ्रीक्वेंसी दोनों तरफ सेम है, यानी इधर भी del omega change in frequency इधर भी है, तो डेल ओमेगा दोनों के लिए सेम है। यानी ओमेगा वन आप लिखिएगा तो क्या होगा, ओमेगा नॉट से थोड़ा सा डेल ओमेगा कम है, और ओमेगा टू लिखिएगा तो ओमेगा नॉट से थोड़ा सा ये डेल ओमेगा ज्यादा है। चेंज इन फ्रीक्वेंसी कितना का, पॉइंट टू का, और पॉइंट टू का यहाँ भी है। तो बैंड विड्थ एक टर्म होता है, bandwidth of the circuit, bandwidth, bandwidth of circuit क्या होता है, the range, the range of frequency, frequency over which an instrument work, instrument work is known as bandwidth of circuit. मतलब वह रेंज ऑफ फ्रीक्वेंसी जिस पर कोई इंस्ट्रूमेंट वर्क करे उसको बैंडविड्थ ऑफ द सर्किट कहते हैं। तो कितना फ्रीक्वेंसी वर्क कर रहा है, 98.5 और देखिए, यहाँ पर जो है आपका बैंडविड्थ ऑफ the circuit हो गया, मतलब range over which frequency instrument work, मतलब कोई भी इंस्ट्रूमेंट सदा सदा के लिए वर्क नहीं करेगा किसी भी फ्रीक्वेंसी पर, तो कुछ फ्रीक्वेंसी इधर उधर भी रेजोनेंस से थोड़ा हट भी जाइए तो वर्क होगा, मतलब कि रेजोनेंस से थोड़ा हट भी जाइए तो वर्क होगा, लेकिन उतना अच्छा वर्क नहीं होगा। बात समझ लीजिए, इसलिए रेजोनेंस में रहना बहुत जरूरी है, है ना, हर एक सिस्टम को, है ना। जब तक नहीं सिस्टम में रेजोनेंस में रहिएगा तब तक वर्क बिल्कुल नहीं होगा, इस बात को याद कर लीजिए। तो मैं एक बात समझाता हूं, अच्छी तरह से समझने के लिए तैयार रहिएगा, ठीक है। तो अब इसके बाद अगर गौर करते हैं तो एक इसमें है क्वालिटी फैक्टर है, एक टर्म आता है क्वालिटी फैक्टर या शार्पनेस ऑफ रेजोनेंस, दोनों वर्ड एक ही हैं, क्वालिटी फैक्टर या sharpness of resonance. Quality, quality factor और sharpness, sharpness of resonance, resonance, quality factor और sharpness of resonance, quality factor sharpness of resonance, quality factor और शार्पनेस ऑफ रेजोनेंस। इसको हम लोग क्यू से डिनोट करते हैं, क्वालिटी फैक्टर शार्पनेस क्यू से डिनोट करते हैं। इसका डायरेक्ट फॉर्मूला आपको याद कर लीजिएगा, है ना, root under L by C हो जाता है। इसका और भी फॉर्म होगा, एक्स सी बाई are होगा या एक्सएल बाई are होगा, दोनों फॉर्मूला याद कर लीजिएगा, तीनों फॉर्मूला मतलब ये शार्पनेस ऑफ रेजोनेंस है। आया समझ में? तो रेजोनेंस वर्ड का मतलब समझ में आ गया होगा कि रेजोनेंस क्यों जरूरी है। तो रेजोनेंस सभी जगह जरूरी है, हमारे सर्किट में जरूरी है, हमारे एनवायरनमेंट में जरूरी है, तभी वर्क प्रॉपरली अच्छे से होगा। इसके बाद मात्र एक टॉपिक बच गया है एक घंटे का, मतलब दोनों मिला करके आपका बच गया है LC oscillation, LC oscillation, LC oscillation और ट्रांसफार्मर, ट्रांसफार्मर, दो टॉपिक एक घंटे में लगभग समाप्त हो जाएगा। तो आज का क्लास हम यहीं पे एंड करते हैं।